नमस्कार। Plot के चयन से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक जो हमारी सीरीज़ चल रही है, इस सीरीज़ में आज मैं आपको Plot के अंदर कंस्ट्रक्शन कैसे चालू करनी है, Building Material आपने कहाँ उतरवाना है, इसके बारे में आज मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा। क्योंकि मैं आपको इस सीरीज़ में घर बनाने तक, गृहप्रवेश तक के जितने भी विषय आते हैं वो सारे विषय मैं इस सीरीज़ में कवर करूँगा। वास्तुशास्त्र के साथ साथ मैं आप लोगों के साथ अपना अनुभव भी शेयर करूंगा और जितनी ज़्यादा से ज़्यादा बारीकियां हैं वो सारी बारीकी आप लोगों के साथ साझा करूंगा। जैसे मैंने ये सीरीज़ के लिए, जैसे मैंने ये सीरीज़ बनाकर आप लोगों के लिए दो कदम आगे बढ़ाए हैं, तो उम्मीद करता हूं कि आप भी एक कदम मेरे लिए आगे बढ़ाएं। मेरी हर एक वीडियो को, यानी जो ये सीरीज़ चल रही है, मेरी इस वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के व्हाट्सएप ग्रुप पर और फेसबुक ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे इस सीरीज़ के साथ जुड़े रहने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैसेज भी ज़रूर लिखिए, इससे मेरा भी हौसला बढ़ता है। मैंने पिछले प्रोग्राम में आपको बताया था कि Plot के अंदर इलेक्ट्रिक मीटर कहाँ लगाना है और पानी का अंडरग्राउंड टैंक या सबमर्सिबल या दोनों कहाँ लगाने चाहिए। आपका Plot, आपका घर, आपका Plot चाहे किसी भी दिशा का है तो उसमें पानी का अंडरग्राउंड टैंक कहाँ बनाना है, सबमर्सिबल कहाँ लगाना है और इलेक्ट्रिक मीटर कहाँ लगाना है, उसके बारे में जानकारी दी थी। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि Plot को बनाते समय सबसे पहले तो Building Material मंगाया जाता है। Building Material आपको कहाँ रखवाना चाहिए, इसमें हर एक दिशा के हिसाब से अपने अलग-अलग जोन बनते हैं कि वहाँ पर Building Material किस दिशा में होना चाहिए। आपका Plot North फेसिंग है तो North फेसिंग Plot में आपने Building Material कहाँ उतरवाना है और South फेसिंग है तो South फेस में आपने Building Material को कहाँ उतरवाना है। ऐसे ही West फेस है तो West फेस में Building Material को आपने कहाँ उतरवाना है और East फेस है तो East फेस में Building Material को आपने कहाँ उतरवाना है। कॉर्नर का Plot है तो उसमें क्या सावधानी बरतनी है और आगे पीछे Plot में गली लगती है तो उसमें आपने क्या सावधानी रखनी है, उसके बारे में भी मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहूँगा। मैं आज की इस वीडियो में सभी डायरेक्शंस कवर करूँगा।
सबसे पहले तो नॉर्थ फेसिंग यानी उत्तरमुखी Plot के बारे में बताना चाहूँगा। आपका Plot उत्तरमुखी है तो उसमें बिल्डिंग मटेरियल आपको कहाँ उतरवाना चाहिए। यदि आपके Plot के साथ लगता हुआ कोई Plot खाली है, आपके वेस्ट में खाली है या East में खाली है या South में Plot खाली है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने जो South में Plot खाली है तो उसमें South के भाग में आप बिल्डिंग मटेरियल उतरवाएं। चाहे आपकी ईंटें हैं, रोड़ी है, सीमेंट है, डस्ट है, वो कोशिश करें कि South के भाग में उतरे। वेस्ट में Plot खाली है तो उसमें South West से बिल्डिंग मटेरियल उतरवाना शुरू करके North West तक आप ला सकते हैं, लेकिन शुरुआत आपने South West से करनी है। ऐसे ही आपके Plot के साथ East का भाग खाली है यानी East में Plot खाली है तो उसमें अपने Plot के South East के भाग में और उनके Plot के South के भाग में बिल्डिंग मटेरियल उतरवाएं और कोशिश करें कि North East के भाग में आपके यहाँ बिल्डिंग मटेरियल ना उतरे। यदि आपके यहाँ तीनों तरफ से बिल्डिंगें बनी हुई हैं और आपके सामने कोई Plot खाली है तो आप अपने सामने Plot के अंदर बिल्डिंग मटेरियल उतरवा सकते हैं। यदि आपके सामने घर बना हुआ है और सिर्फ आपका एक Plot खाली है और आपने अपने Plot के अंदर बिल्डिंग बनानी है तो ऐसे में बिल्डिंग मटेरियल आपको ध्यान रखना है कि North East के भाग में ईशान कोने में ना उतरे। जब भी ईशान कोने में ईंटें उतर जाती है या रोड़ी डल जाती है या रेत डल जाता है या डस्ट डल जाती है, तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे जैसे आपके North East के भाग में वजन आएगा तो आपके काम रुकेंगे। वैसे तो वास्तुशास्त्र के अनुसार North के भाग में कोई भी सामान नहीं होना चाहिए, वो एरिया खुला खाली होना चाहिए, लेकिन जब बिल्डिंग बना रहे हैं तो मजबूरी हो जाती है कि बिल्डिंग मटेरियल हमारे फ्रंट में ही आएगा, क्योंकि हमारे Plot के तीनों तरफ और सामने कोई भी Plot खाली नहीं है, सिर्फ अकेला अपना Plot है और उसी के अंदर कंस्ट्रक्शन चालू करनी है। तो ऐसे में कोई भी व्यक्ति अपने घर के आगे मटेरियल नहीं उतरवाने देता। तो उसमें आपने ध्यान रखना है कि North East का जो भाग है, ईशान कोण जो है, उसके अंदर बिल्डिंग मटेरियल का सामान ना उतरे। बाई चांस बिल्डिंग मटेरियल का कोई भी सामान आपने North East में उतरवाना है तो वो फास्ट मूवमेंट में North East से उठकर चला जाना चाहिए, अंदर लग जाना चाहिए। ऐसे ही अब मैं आपको बताना चाहूँगा East फेसिंग के बारे में। अब ये तो हो गया नॉर्थ फेसिंग Plot, इसमें आपके साथ East में गली लगती है तो आप मटेरियल South East में भी उतरवा सकते हैं, और ऐसे ही आपके Plot के वेस्ट में गली लगती है तो आप अपना सारा मटेरियल South West कॉर्नर से North West कॉर्नर तक उतरवा सकते हैं, यानी South West में शुरू करके North West तक ला सकते हैं। यदि आपके Plot के South में गली लगती है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपना बिल्डिंग मटेरियल कोशिश करें कि South में आपका Plot East फेसिंग पूर्वमुखी है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपको पूर्वमुखी Plot के अंदर, East फेसिंग Plot के अंदर बिल्डिंग मटेरियल कहाँ उतरवाना है। आपके पास East फेसिंग Plot है तो उसमें साथ लगती हुई South में और वेस्ट में कोई Plot खाली है तो आप South के भाग में भी और वेस्ट के भाग में बिल्डिंग मटेरियल उतरवा सकते हैं। आपके Plot के साथ लगते हुए तीनों तरफ ही बिल्डिंग बनी हुई है तो आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। यदि आपके Plot के ठीक सामने कोई Plot खाली है तो आप उस Plot के अंदर बिल्डिंग मटेरियल उतरवा सकते हैं। यदि वो भी ऑप्शन नहीं है, सिर्फ आपका ही Plot अकेला खाली और आपने अपने यहाँ पर आगे Plot में बिल्डिंग मटेरियल का सामान उतरवाना है, तो ऐसे में आपने North East के भाग को, ईशान कोने को हमेशा खाली रखना है। बाई चांस आपके पास स्पेस नहीं है और बिल्डिंग मटेरियल का कोई भी सामान, चाहे ईंट है, चाहे रोड़ी है, चाहे डस्ट है, अगर आ जाती है और वो आपको ईशान कोने में उतरवानी पड़े, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि ईंटें ईशान कोने में किसी भी कीमत पर नहीं आनी चाहिए। ईंटों का चट्टा ईशान कोने में कभी भी नहीं लगना चाहिए, ख़ास तौर पर आपने ध्यान रखना है। ये मजबूरी मेरी नहीं है, ये मजबूरी आपकी है, आपकी भी अपनी मजबूरी है, क्योंकि आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं है। क्योंकि घर तो बनाना है और जब भी घर बनता है तो सारा मटेरियल गली के अंदर उतरता है या आसपास में खाली Plot होते हैं तो उनके अंदर उतर जाता है। तो ऐसे में आपने ज़रा सी सावधानी ज़रूर बरतनी है कि Plot के North East कॉर्नर में कभी भी ना तो अंदर के भाग में और ना ही बाहर के भाग में मटेरियल उतरवाना चाहिए। ऐसे ही अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपका Plot East फेसिंग है, उसमें South में गली लगती है तो आपका सारा बिल्डिंग मटेरियल South में उतर सकता है। और आपका Plot के North में भी गली लगती है, यानी आपका Plot East फेसिंग है और North में भी गली लगती है, तो आप अपने Plot के South East कॉर्नर में और North West कॉर्नर में बिल्डिंग मटेरियल उतार सकते हैं और North East कॉर्नर को फ्री रख सकते हैं। ऐसे ही आपके Plot के फ्रंट में यानी East में गली है और West में गली है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपना बिल्डिंग मटेरियल कोशिश करें कि West में, West की गली में उतरवाएं। अब आपका Plot South फेसिंग है तो आपके यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने फ्रंट के South के भाग में बिल्डिंग मटेरियल उतरवा सकते हैं। ऐसे ही आपके Plot के West में गली लगती है और South में गली लगती है तो आप South में भी और West में भी दोनों तरफ बिल्डिंग मटेरियल उतरवा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपके Plot के East में भी गली लगती है, यानी आपका Plot South फेसिंग है और उसके साथ East में भी गली लगती है, तो आप South में तो मटेरियल उतरवा सकते हैं और साथ में South East से East सेंटर तक भी बिल्डिंग मटेरियल उतरवा सकते हैं। लेकिन South East से East तक जो बिल्डिंग मटेरियल उतरवाएंगे वो मटेरियल ऐसा होना चाहिए कि एक दो दिन के अंदर ही उठ जाए और जो मटेरियल कम आए वो आप वहाँ पर उतरवा सकते हैं। आपके Plot के फ्रंट में South में भी गली लगती है और North में भी गली लगती है, यानी टू साइड ओपन आपका Plot है, तो आपने North में यानी उत्तर दिशा में बिल्डिंग मटेरियल नहीं उतरवाना है। इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है। अब ऐसे ही मैं आपको बताना चाहूँगा West फेसिंग Plot के बारे में, क्योंकि मैंने आप लोगों के लिए जो सीरीज़ बनाने की सोची है उसमें मैं आप लोगों के लिए कहीं तक कोई कमी नहीं छोड़ूंगा। आपका Plot West फेसिंग है तो आप अपने Plot के South में, अगर साउथ में कोई Plot खाली है तो वहाँ पर आप बिल्डिंग मटेरियल डलवा सकते हैं, और वेस्ट फेसिंग है तो साउथ वेस्ट में आप अपना बिल्डिंग मटेरियल वेस्ट सेंटर तक डलवा सकते हैं। यदि साउथ में गली लगती है तो साउथ की गली में भी और वेस्ट साउथ वेस्ट कॉर्नर में भी आप अपना बिल्डिंग मटेरियल उतरवा सकते हैं। यदि आपके Plot के नॉर्थ में गली लगती है तो कोशिश करें कि नॉर्थ में आपका बिल्डिंग मटेरियल ना उतरे। यदि आपको बिल्डिंग मटेरियल उतरवाना पड़े तो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर से नॉर्थ सेंटर से पहले ही उस बिल्डिंग मटेरियल को उतरवाएं, उससे आगे आप बिल्डिंग मटेरियल को वहाँ तक ना लेकर जाएं। यदि आप नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर तक बिल्डिंग मटेरियल लेकर जाते हैं, वहाँ पर बिल्डिंग मटेरियल उतरवाते हैं, तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी बिल्डिंग बनने में नहीं आएगी, कोई ना कोई अड़चन हर वक्त बनी रहेगी, चाहे वो अड़चन आपके पैसे से संबंधित हो, चाहे आपके अपने लेबर से संबंधित हो, या आपके अपने कोई लीगल इशू हो, या कोई फैमिली डिस्प्यूट बन जाए, या अड़ोसी पड़ोसी आपको परेशान करने लग जाए, कोई ना कोई समस्या बन ही जाती है। आपका Plot वेस्ट फेसिंग है तो आप अपने Plot के सामने अपोजिट में पड़ोसी के सामने भी बिल्डिंग मटेरियल उतरवा सकते हैं, वो आपकी और पड़ोसी की रजामंदी के ऊपर बात है। इसी के साथ मैं अब आपको एक ख़ास बात और बताना चाहूँगा। आपके Plot का साइज़ बहुत बड़ा है और आप अपने Plot के अंदर एक चौकीदार भी रखना चाहते हैं, उसके लिए एक कमरा बनाना चाहते हैं और एक सीमेंट स्टोर भी बनाना चाहते हैं, एक स्टोर रूम भी बनाना चाहते हैं जिसमें आपका जो भी कीमती सामान है या सीमेंट है वो आपकी उस स्टोर के अंदर आ जाए। तो ऐसे में मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपका Plot चाहे किसी भी दिशा का है, उस Plot के साउथ वेस्ट कॉर्नर में आप सीमेंट स्टोर या आपका जो भी कीमती सामान आता है आप साउथ वेस्ट के भाग में स्टोर बनाएं। उसके साथ लगता हुआ वेस्ट में या साउथ के भाग में चौकीदार का कमरा बनाएं। आपके Plot की दिशा चाहे कोई भी है, साउथ वेस्ट में सीमेंट स्टोर, उसके साउथ में या वेस्ट में चौकीदार का कमरा बनाएं। साथ में एक टॉयलेट भी बनानी पड़ती है, वो टॉयलेट आप वेस्ट जोन में ज़रूर बनाएं। यदि आपकी गली वेस्ट में लगती है तो मैं आपको कहना चाहूँगा आप अपनी टॉयलेट यदि गली में बना सकते हैं, टेम्प्रेरी टॉयलेट गली में बना सकते हैं, तो आप उस टॉयलेट को गली में बनाएं ताकि आपकी बिल्डिंग बनने में किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए। अब आपको एक खास बात और बताना चाहूँगा, जब आप सीमेंट स्टोर बनाते हैं, चौकीदार का कमरा बनाते हैं, जैसे आपका ग्राउंड फ्लोर का लेवल होगा उस लेवल से कम से कम एक फीट ऊंचा आपका सीमेंट स्टोर होना चाहिए और चौकीदार का कमरा होना चाहिए। उसके ऊपर आपने टीन शेड डालनी है, चद्दर डालनी है, तो चद्दर की जो ढलान है वो आपकी नॉर्थ में यानी उत्तर दिशा की ओर होनी चाहिए या आपकी अपनी पूर्व दिशा की ओर होनी चाहिए, यानी पश्चिम दिशा में ऊंची हो और पूर्व दिशा की ओर स्लोप होना चाहिए, और ऐसे ही दक्षिण दिशा में ऊंची हो और उत्तर दिशा की ओर स्लोप होनी चाहिए। जैसे मैंने आज आपको अपनी इस वीडियो के माध्यम से Plot में कंस्ट्रक्शन चालू करने से पहले बिल्डिंग मटेरियल रखने का सामान किस दिशा में कैसे रखना चाहिए, क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए के बारे में जानकारी दी है। जानकारी के साथ साथ मैंने अपना अनुभव आप लोगों के साथ साझा किया है। आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं, आपने अपना घर बनाना चालू कर दिया है और आपको बार बार दिक्कत आ रही है, आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आप लेबर की तरफ से परेशान हैं या पैसे की तरफ से परेशान हैं, या आप डिपार्टमेंट को लेके परेशान हैं या कोई लीगल इशू बन गया है, आपकी बिल्डिंग बनने में नहीं आ रही है, आपके अड़ोसी पड़ोसी आपको ज़्यादा परेशान कर रहे हैं और आपको समझ नहीं आ रहा है कि आपके साथ हो क्या रहा है, आपकी बिल्डिंग पूरी होने में क्यों नहीं आ रही है। भरपूर पैसा होने के बावजूद भी बिल्डिंग पूरी होने में नहीं आ रही है और पैसा कम है तो बिल्डिंग पूरी होने में भी दिक्कत आती है। तो ऐसे में आपको दिक्कत आ रही है तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। तो आप मेरी ये कंप्लीट सीरीज़ भी देख सकते हैं और आप मेरे से संपर्क भी कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स में फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरी इस सीरीज़ के साथ जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। और मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि मेरी वीडियो यदि आपको पसंद आई तो मेरी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप मैसेज ज़रूर लिखें। पसंद आई तो भी मैसेज लिखें, ना पसंद आई तो भी आप मुझे मैसेज ज़रूर लिखें। इसी तरह हमारी इस सीरीज़ में Plot चयन से लेकर गृह निर्माण तक, गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक की सीरीज़ में आप लोगों के लिए वीडियो बनाता रहूँगा। मेरी वीडियो देखने के लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। नमस्कार।